हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का मेरे यूट्यूब चैनल पर। आज मैं आप सभी के साथ में एक बहुत ही टेस्टी रेसिपी लेकर के आई हूँ। इसे बनाना बहुत ही आसान है, बहुत कम समय में बन जाती है और बहुत कम सामान लगता है। इसे देखते हैं कि कैसे बनाना है। इससे पहले अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करके चैनल को SUBSCRIBE कर लें, पास में बेल आइकन है उसे भी दबा लें। चलिए देखते हैं कैसे बनाना है इस रेसिपी को। इसके लिए सबसे पहले वाइट ब्रेड ले लेंगे। आप चाहें तो ब्राउन ब्रेड का इस्तेमाल कर सकते हैं, पर वाइट ब्रेड से ज़्यादा अच्छी बनती है। अब ये एक इस तरीके का कैप ले लेंगे जो आगे से शार्प हो। अब इसकी मदद से हमें इसके छोटे-छोटे गोले काट लेने हैं। ये देखिए मैंने इस तरीके से काट लिया है और मैं इस तरीके से टूथपिक की मदद से इसे बाहर निकाल ली हूँ। आप चाहें तो इसे फ्रंट की साइड से भी, एक साइड से किनारे से अगर टूथपिक से मदद से निकालेंगे तो निकल जाएगा। ये देखिए अगर आपके पास में कुकी कटर हैं तो उनसे आप काट सकते हैं, पर मैं इसे इस तरीके से कैप से काट रही हूँ। हम में से बहुत से लोगों के पास में कुकी कटर नहीं होते, इसलिए मैं आपको कैप से काट कर दिखा रही हूँ। ये देखिए इस तरीके से मैंने काट लिए हैं। ये मैंने सभी ब्रेड से काट करके तैयार कर लिया। अब हमने गैस पर कढ़ाई रखी और इसमें मैं आधा लीटर फुल क्रीम जो मिल्क आता है पैकेट वाला वो मैं डाल रही हूँ और इसे हमें इस तरीके से चलाते हुए पहले एक से दो मिनट पका लेना है। अब हमने इसे पका लिया। अब हमें एक कटोरी में एक से दो चमचे भर करके दूध साइड रख लेना है। आगे इसका क्या करना है मैं अभी आपको बताऊंगी। और दूध को हमें अच्छी तरह से पकने देना है। इसके बाद में जो हमने कटोरी में दूध निकाला था इसमें दो चम्मच भर करके कस्टर्ड पाउडर डाल देंगे और इसे अच्छी तरीके से मिला लेंगे। इसमें बिल्कुल भी गुठलियाँ ना रहें, इस तरीके से अच्छे से मिला लेना है। ये देखिए इसे हम डालेंगे दूध में और इसके लिए सबसे पहले दूध को एक बार अच्छी तरह से चला लेंगे। बर्तन के साइड में जो मलाई चिपक जाती है इसे ज़रूर छुड़ा लें। और इसके बाद में ये जो हमने कस्टर्ड और मिल्क का घोल बना करके रखा था इसे थोड़ा-थोड़ा करते हुए हमें दूध में डालना है। इसे एक साथ बिल्कुल भी ना डालें, नहीं तो ये गुठलियाँ बन सकती हैं, इसलिए थोड़ा-थोड़ा करके डालेंगे और साथ ही साथ दूध को इस तरीके से मिलाते भी जाएंगे। बिल्कुल इसको छोड़ना नहीं है, हमें मिलाते रहना है। एक से दो मिनट तक कंटिन्यू मिलाएंगे, इसके बाद इसे पकने को छोड़ देंगे। अब यहाँ मैंने चौथाई कप भर करके मिश्री डाली है। आप इसकी जगह चाहें तो चीनी या धागे वाली मिश्री जिसका भी इस्तेमाल करना चाहें मीठे में कर सकते हैं। ये जो हमने ब्रेड के गोले काट करके रखे थे इन्हें भी अब डाल देंगे साथ ही साथ और अच्छी तरीके से मिला लेंगे। देखिए इन्हें बस एक से दो मिनट पकाएंगे, इससे ज़्यादा नहीं पकाएंगे। और ये देखिए दूध भी अच्छे से गाढ़ा हो चुका है। ये हमारी टेस्टी सी rasmalai बन करके तैयार है। इसे हमने बहुत आसानी से ब्रेड से ही बना करके तैयार किया है, पर ये खाने में बिल्कुल रबड़ी जैसा टेस्ट आएगा इसका, बिल्कुल कोई बता ही नहीं पाएगा कि इसे हमने ब्रेड से बनाया है।
आप सभी को मेरी बताई हुई ये रेसिपी कैसी लगी है प्लीज़ मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं। और वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक कर लें, चैनल को SUBSCRIBE करें, पास में बेल आइकन है उसे भी दबा लें ताकि मैं जो भी वीडियोस डालूं वो सबसे पहले आपके पास में पहुंचे। ये देखिए मैं आपको एक काट करके दिखा रही हूँ, ये कितनी सॉफ्ट बनी है।